यहां कि यहां कि यहां कि कौन से सांसद की बात करें कि अगर आप राव इंदरजीत की बात करें तो यहां से चुनाव लड़ने के लिए आते और उसके बात दिखाई नहीं देते हैं और किसी को पूछते नहीं है कोई शायद उनको भी अब नहीं पूछता तो ऐसे सांसद से सवाल ही क्या करें कितनी उम्मीदों के साथ उनको पहले दो-तीन नहीं को हल कर सकता ना किसी समस्या को हल कर सकता है अगर सांसद ऐसा होगा जो जमीन से जुड़ा हुआ अदम होगा तो शायद मेवात की समस्याओं को मेवात के कि तमाम मस्दों को हख़व कर सकता है वरना किसी से क्या सवाल करने हमारा कोई सवाल नहीं और ना同 document को सब्सक्राइब ने लाइक है देखो इतनी सारी मांगें अगर गिनाने पांऊं तो किताब से लिख जाए पैनल मेवाद केनाल की मांग है फोर लेन रोड की मांग है है ना हमारे जिले में इतने सारे सपुल सध्यपक तमामतरे के अस्पतालों की हालत बिगडी हुई है कोई डॉक्टर यहां ठेरता नहीं है अध्यापक यह strongest नहीं है लड़कियों के लिए कॉलिज नहीं है यूनिवस्ट्य नहीं है और tipping तरह कि जो रोज मेरे कि जो किर्शी से एगरी कल्चर से जुड़ी हुई जमीने हैं मुआउजे की बात है बहुत सारे सिस्टम ऐसे हैं हर एक मुद्दे हैं हर घर में हर गली में समझ है है ना होस्पिटल के बारे में कितना सफेध हाती बना हुआ है तमाम मेवाद की अस्पताले सफेध हाती बनी उनमें डॉक्टर नहीं है डिलीवरी के लिए भी और छोटे-छोटे मसलों के लिए भी रोहतक परसो कोई मुझे बता रहा था कि एक्सरे के लिए सिरफ एक्सरे के लिए रोहतक उनको रेफर कर दिया अगर हमारा मेडिकल कॉलि अब जो अच्छे चार पांच स्कूल थे एंडिये के तहत उन सारे स्कूलों को मर्ज कर दिया सरकारी स्कूल बना दिया कुछ ऐसी उम्मीदे थी उनको भी खतम कर रहें यानि अच्छा करने के बजाए उन तमाम अच्छी जो संस्थाइं हैं उनको भी अदल बदल करके खर उनको कर सके हां सरकार है सरकार अगर कुछ सोचना चाहें तो कुछ अच्छा कर सकती कुछ अच्छा किया भी होगा लेकिन शंसथ से कोई उम्मीद नहीं कि जा सका है कि अध्याद खान लाम है मेरा है यहां के सांसथी श्री रावींदर जी तरी सिंह पर रह चुके हैं और समझता हूं कि मेवाद को पतनी क्यों यह अंदेखा करते हैं आज तक जब इलक्षन का टाइम होता है तब तो वो लोगों के पैरों में पानी डालते पीते हैं उसके बाद तो यह फटकते ही नहा है मेवाद की जो अहालत कर रखे हैं और मैं बहुत बड़ी कर शांसत की नहीं और मैंने उसे बुझाजी आपके तो यहां साहर तरे के भावन हैं जात भावन गूजर भावन सब भावन यह अज तक मेवाद क्यों नहीं है वो अल टा मेरे से बोला कि आज तक मेवाद के जो जो अभी मेरे से पहले कहले थे रोड वाली बात भी ही है कितने बड़े ड़ादस हो और है मुझे ऐसा लगता है कि BJP सरकार इस रोड पे भी जाती ढूंड रही है वो सोचते कि एक बिरादरी के लोग मारे जाते है पर्सो जो एक्सिदेंट वाता उसमें तो यह सरकार कोई काम नहीं करती यह तो बस खाली मेवात को ठगने के लिए यहां आते हैं और मेवात इनके बहकावन आती है मेवाद सीदी साथी भोड़ी बाली है इनको यह काम करते हैं कि अलताफ हुसेन है कि मैं यह समझता हूं कि यह 2009 में पहली दफ़ा यहां सांसद बने और शायद कई चीजें यहां रह गई लेकिन फिलाहाल तो मैं समझत तो यह हमारी शड़क की है सरकार ने कागजम में तो कर दी इसकी घोशना के वहीं यह जो है इसको फॉर्लाइन बन है इस पर नोमसेलेकर करना कर सब्सक्राइबस लेकिन अफिर्प पताहिं नहीं सरकार को पताइव नहीं रहता है कम से कम इसके घड़े बर जाए चित तक fils पर लाइन ओ अच्छा फिर बहुत से सवाल है सवाल एक नहीं है सांससे साथ जब इलक्षिन आते हैं तब जो है नजराते हैं पांस साल तक तो यह नजराते नहीं पहले भी 2009 में जब बने तो फिर बाद में जब आया एलेक्षिन तो उसके बाद जो है चलो कोई बाद नहीं सब्सक्राइब तो कोई फरक नहीं बदली लेगें कम सकम जहां से सांसद बने हैं उनका भी तो खाल रखना चाहिए था यह यहां अश्टी होनी चाहिए यहां हस्पिताल को जो है ले खेल बना रखका है उसका उसमें कभी डाक्टर जो है ने जो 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 बी टैंड हो जाता सब्सक्राइब हैं कई केश आसे हुए जिन में बिल्कुल फर्जी केस एकला कुछ नहीं हूए मामला घटा ही नहीं हो कडी नहीं हुआ और उसे फरजी बना दिया और यह इनको पता ही नहीं लेगता सांसे साब को तो कई चीज हैं तो हम जो हम जो यह मैंने यह सटक काई मा बहुत motherAL Ü एए अपर दो किसाहिक भिफड़ में वाहिए अनकी सही मैले में तो सरकार जुमीर में उम्हार ऐम बात है तो भाग ओनुप अरषित्य एवारें बात कर रहे हुआ है हमारेा शांसद्र राविंद्र जी निन है अधि उस खिट रहे हमाँ खी क्युक्त शेटर बहुत पिछड़ा हुआ चैली और इस पिछड़हें को है मैं कोई भी हमारे पुछले किसरकार मैं सामसद्र दस सालिसे इस जाप सी जिय जो वाद ये कोई वादें पूरे नहीं कि ऐसे नहीं है तक नहीं आपर कोई सअदक जो अपना ये दिल्यलवर रोड ये खुनीरोड के नाम से मसूर। है हिए एबर आपना ये फोर-मय नहीं बना आज तक ही नहीं बना तुम कोटला जील है उसका को सवंद्र करना होता वोग नहीं हुआ शिक्षा का छेतर इतना गिरा हुआ है कि वहां पर कोई कैसी सुवीधा कोई मुएन नहीं है ओफिसों में सरकारी डिपार्टमेंटों में सम में बुरा हाल है रिस्वत खोरी कोई कम ने हुई रिस्वत खोरी और बढ़ गई है कहते थे बीजेपी सरकार में रिस्वत खोरी कम होगी और बढ़ गई है सडकें को इतना बुरा हाल है आपका ही दिली मुंबवई हाईविए हमारी मंवास में से गुजरत हुग हुग गया है इस में और यह बुख्य दश्वोर हड़ानों नहीं क्या फाइद हुग बारे किये जाते हैं कोरेवादों के अलावा और कुछ नहीं है वोटों के राजनीते वोटों को लेके और फिर यहां पर वो एक बार वोट लेने बाद में पांच साल तक यहां पर जहांकर भी नहीं देखते मुझे को पताया जाए पांच साल में रावन रजीत कितनी बार मेवात को दो रखिया है बताओ पांच साल में कितनी बार आएं वो कुछ नहीं है बिलकुल हालत जरजर वस्ता में है कैसी कोई सुधर नहीं है पानी की सिर्फे पानी का यहां पर मेवात के अंदर टेंक भरते हैं वो टेंक का आता हजार रोपे का 15 रोपे का उसे डलवाते हैं उसमें भा देetus दिन नियुको पन्दे दिन लोग उसको पीते हैं वेकजाता पाने उसको पीते रेते कोई पाने कि सूज़दा नहीं कोई बजली कि नहीं है रासते कच्चे पड़े हैं उनकी घृत होने पर निकलने की जिगे नहीं आप जोगा फलाल कितनी वीडियो काउंगे ड़ल रही है जिनमें रास्ते फली हो मैशन कंषर निकलना भारी है